Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए एक ऐसे स्टॉक की बात करेंगे और वो भी आईटी स्टॉक, जो कि अगर आप देखो प्रॉफिट और Sales growth के मामले में, Profit growth Sales growth अगर आप देखो पिछले तीन साल की एवरेज, तो TCS Infosys को बिल्कुल पिछाड़ के रख देता है। ऐसा शेयर है ये और बहुत बड़ी कंपनी का शेयर है। अब आप कहोगे बड़ी कंपनी से मतलब, देखते हैं टेक्निकल फंडामेंटल पर। और आज क्वार्टर वन के नतीजे आए हैं, उन नतीजों पर फोकस करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। साथ में technical analysis अगर आपको सीखनी है और अपनी सोच मार्केट के बारे में बनानी है तो ज्वाइन कीजिए membership ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। और क्योंकि यहाँ पे आपको किस तरीके से स्टॉक में एंट्री ली जाती है, up trend, down trend, sideways trend, reversal trend, trend का रिवर्सल, ये सारी बारीकियां आपको बता रखी हैं, और ताकि आप रिस्क को मैनेज कर पाओ, Stock Market में इन्वेस्ट करने से पहले चीज़ों को समझ पाओ। तो learning is primary, earning is secondary, ये हमारा मानना है, ये हमारा स्लोगन है। और आप देखिए अगर आप फ़ायदा ले पा रहे हो, देखिए लर्निंग को प्राइमरी प्राइमरी रखिए हमेशा। अब स्टॉक की बात करते हैं। TCS अगर आप देखते हो Sales growth नौ परसेंट की है, Profit growth सात परसेंट का, पिछले तीन साल का एवरेज है ये। यही नहीं, Infosys देखिए Sales growth साढ़े नौ दस परसेंट मान लीजिए, Profit growth पाँच परसेंट, ये पिछले तीन साल का एवरेज है। अगर डेट की बात करो फोर्टी सिक्स हंड्रेड करोड़ Infosys, TCS सात हज़ार करोड़। लेकिन जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ वो है एल एन टी का शेयर, जिसका नाम है L N T Infotech. L N T Infotech बहुत ही खतरनाक शेयर मैं इसको कहता हूँ, और ये कंपनी जो है वो ज़बरदस्त क्यों है। अब आप देखिए जब बात आती है एल एन टी की, अब आप कहोगे एल एन टी की यार ये तो बहुत सारी कंपनीज होगी। एल एन टी इन्फोटेक एक, माइंडट्री अभी एल एन टी ने खरीदी है, L N T technology services, ये तीन टॉप की आईटी कंपनीज में आती है। देखिए यहाँ पे एल एन टी इन्फोटेक को अगर आप देखोगे तो थर्टी एट थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अगर आप मार्केट कैप से कंपेयर करते हो तो TCS Infosys हाथी शेयर है, तो उनके सामने ये कुछ नहीं है अगर मार्केट कैप से कंपेयर करते हो तो। ये मैं कहूँगा उनके सामने बहुत छोटा शेयर है, क्योंकि TCS साढ़े तीन लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है Infosys का, TCS का तो सात लाख आठ लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और यहाँ पे देखिए Sales growth अठारह उन्नीस परसेंट की, किससे? TCS Infosys से कहीं बेहतर, बल्कि डबल है, डबल। और Profit growth सोलह से सत्रह परसेंट का, मतलब यार कहाँ TCS कहाँ Infosys कहाँ ये Profit growth के मामले में। वो बड़े शेयर हैं, Profit growth भी कम है, लेकिन ये छोटा शेयर है, Profit growth देखिए। अब बात करता हूँ डेट की, ये तो छोड़िए, डेट को अगर आप देखोगे उनके कंपैरिजन में आपको यार इसका तो डेट भी बहुत कम है, वो तो सात सात हज़ार करोड़ का, छः छः हज़ार करोड़ का डेट है, यहाँ तो बत्तीस करोड़ का डेट है, debt free share. Return on capital employed चालीस परसेंट है तो रिटर्न ऑन इक्विटी उनतीस परसेंट, यानी कि यार फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है। अगर मैं डिटेल आपको दिखाऊं इसका इक्कीस सौ बाईस सौ का प्राइस है, प्रॉफिटेबिलिटी आप रेवेन्यू देखिए क्या ग्रोथ देखने को मिली है, आप प्रॉफिट देखिए क्या ग्रोथ देखने को मिला, अमेजिंग ग्रोथ भाई देखिए, इसीलिए शेयर का प्राइस भी भागा है। पिछले कुछ टाइम कंसोलिडेशन दिखाया था, लेकिन अब पहली रिजल्ट से पहले ही भाग गया, अब तो प्रॉफिट बुकिंग की बारी है, रिजल्ट से पहले ही इतना भाग गया। अब देखेंगे समझेंगे इसको, पहले इसके नतीजों को देखते हैं। नतीजे आज ही आए हैं और नतीजे कब आए हैं वो देखिए।
नतीजे आज अभी सवा आठ, साढ़े आठ बजे ही आए हैं रात को, तो इस चीज़ को समझें और जो नतीजा है उनके ऊपर फोकस करते हैं। अब जब भी मैं आपको रिजल्ट बताता हूं तो बिल्कुल डिटेल में समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आप बारीक चीज़ों को समझें। अब आईटी कंपनीज के रिजल्ट आपने देखे, TCS, विप्रो, Infosys, बढ़िया रिजल्ट आ रहे हैं और प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती हुई दिख रही है। अब यहाँ पे इसके नतीजों को देखते हैं तो टोटल इनकम से स्टार्ट करेंगे। टोटल इनकम में जो देख पा रहा हूँ, क्योंकि ये नंबर सारे यहाँ पे मिलियंस में है, क्योंकि आईटी कंपनीज का जनरली मिलियंस में डाटा आता है, इंडियन कंपनी या तो करोड़ में होती है, लाख में होती है, ये आईटी कंपनीज मिलियंस में नंबर आपने दिखाती है जनरली। अब देखिए कितने हैं ये, 3015 करोड़, क्योंकि मिलियन में एक पॉइंट हटा लीजिए पीछे का, तो 3015 करोड़ का टोटल इनकम इस क्वार्टर में दिखा है, जो कि पिछले साल कितना था, 2586 करोड़, 2586 करोड़। तो वही सीधे सीधे जंप है, राउंड ऑफ करके लगा लेते हैं तो 400 450 करोड़ के आसपास का जंप है टोटल इनकम में पिछले साल जून के कंपैरिजन में। अब इनकम हुए तो एक्सपेंसेस भी होंगे। देखिए एक्सपेंसेस जो हुए हैं वो ऑलमोस्ट 2107 यानी कि 2107 करोड़ के हुए हैं, पिछले साल हुए थे। अब इस बार कितने हुए हैं, 2456 यानी कि 2456 करोड़ के एक्सपेंसेस यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो भाई एक्सपेंसेस हुए हैं, उसके बाद आपकी निकलेगी प्रॉफिटेबिलिटी। तो प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। टैक्स घटेगा, सारी चीजें, तब आएगा आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जिसको कहते हैं PAT, net profit after tax. अगर मैं देखूं यहाँ पे तो मुझे दिख रहा है 355 करोड़ से प्रॉफिट बढ़ता हुआ 416 करोड़, यानी कि सिचुएशन सीधे सीधे है 45 करोड़ प्लस 15 करोड़ में सीधे अगर जोड़ूं तो इसको 60 करोड़ के आसपास का जंप मुझे प्रॉफिट में देखने को मिल रहा है। परसेंटेज आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो अब आपको क्या प्रॉफिट तो बढ़ा हुआ दिख रहा है, तो अर्निंग पर शेयर भी देख लेते हैं कितना अर्निंग शेयर बढ़ रहा है। अर्निंग पर शेयर के ऊपर आता हूं मैं तो देखिए बीस रुपये एक क्वार्टर का अर्निंग पर शेयर इसका इस बार कितना हो गया, चौबीस रुपये के आसपास हो गया। तो दिख रही है सीधा कि अर्निंग पर शेयर भी यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये आपने देखा एल एन टी इन्फोटेक का पूरा पूरा रिजल्ट आपने बारीकी से देखा। अब इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा इस रिजल्ट के साथ साथ वो है technical analysis. जब भी मैं आपको किसी स्टॉक को बताता हूं तो उसके फंडामेंटल के साथ साथ टेक्निकल वाला पार्ट जरूर देखें, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज होती है टेक्निकल। और अभी देखिए जब ये मार्केट में था स्टार्टिंग में किस तरीके से इसने कंसोलिडेशन दिखाया था, धीरे धीरे करके जंप करने की कोशिश करी। आप इस एरिया को देख सकते हो, ब्रेकआउट बहुत ही बढ़िया, ब्रेकआउट के बाद फिर से कंसोलिडेशन, फिर से अगली सीढ़ी तैयार की। अब इस पॉइंट को जो हमारे लर्निंग वाले मेंबर हैं वो तो अच्छे से समझते हैं, ये मंथली चार्ट है और मंथली का लायंस अटैक कितना घातक होता है, मतलब थोड़ा सा हॉल्ट और उसका रेजोल्यूशन किसी भी टाइम फ्रेम पे अगर आप चीजें समझें, रिजोल्यूशन समझे करेक्शन का, तो आपको मतलब बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। रिस्क बहुत कम होता है जब आप करेक्शन के रिजोल्यूशन की तरफ जाते हो। और देखिए कैसी रैली देखने को मिली, इस लायंस अटैक को देखिए कैसा परफॉर्म किया है, जबरदस्त। फिर यहाँ पे इस कैंडल के बाद करेक्शन जरूर आई और इस करेक्शन को देखिए। और इसमें अच्छी बात ये होती है कि जब आप करेक्शन के रिजोल्यूशन को देखते हो ना, तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी जो होती है ना वो रिस्क बहुत कम हो जाता है और अर्निंग बहुत ही खतरनाक। और ये देखिए मार्च के महीने में ये स्टॉक ऑलमोस्ट 1200 का लो बनाया था, उसके बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई और 2400 के आसपास ये ऑलमोस्ट इसने अभी टच किया, 2300 के आसपास, ऑलमोस्ट डबल मैं कहूँगा 4 महीनों में हुआ है।
बट यही नहीं, अब आपको यार ये तो बहुत तेज़ी से भागा, इसने एंट्री का मौका तो दिया नहीं। डेफिनेटली ये बहुत तेज़ी से भागा, मैं भी ये कह रहा हूँ कि बहुत तेज़ी से भागा, लेकिन अगर आप देखोगे तो आपको करेक्शन रिजोल्यूशन के बहुत मौके मिले। आप देख सकते हो यहाँ पे इस मार्च की तेजी में तो मैं कहूँगा नहीं कि कोई एंट्री कर सकता था, लेकिन इस कैंडल के बाद इसमें जो फ्लैट करेक्शन आया था, जरा इसको समझिए, आपको बहुत मौके इसमें देखने को मिलेंगे। इस करेक्शन को जो समझेंगे तो आपको जो मौका मिला था वो एक्चुअली वो यहाँ बारह सौ पे नहीं, वो एक्चुअल मौका था आपको पंद्रह सौ के पास। और इसके हमने वीडियोज़ भी क्रिएट किए थे कि मंथली ब्रेकआउट के पास आ रहा है, रेडी रहना। जैसे ये इस ब्रेकआउट के पास आया तो उसके बाद आपके पास क्या होता था, स्टॉप लॉस जो है वो बहुत ही कम होता है फोर्टीन हंड्रेड के लेवल पर। उसके बाद देखिए ये तो था ही था, उसके बाद ये हमारी दोबारा रडार में आया था मई में, किस चीज़ में, ये लायंस अटैक वीकली में, जो कि इसका सोलह सौ का प्राइस था और विद मिनिमम स्टॉप लॉस दो बार रडार में आ गया। तीसरी बार ये रडार में ये आया था और मेंबर्स को तो पता ही है, ये छोटी छोटी चीज़ें हम रेगुलर बेसिस में मेंबर्स को शेयर करते रहते हैं। इस पॉइंट पे ये रडार पे आया था जब बड़ी कैंडल छोटी कैंडल, जिसको मैं कहता हूँ पानी पीने आएगा स्टॉक, और आपको उस अपॉर्चुनिटी को फायदा उठाना है। और फिर से देखिए अब आप फिर से ये करेक्शन का रिजोल्यूशन आप छोटे टाइम फ्रेम में इसको समझ सकते हो। यहाँ पे क्या होता है, आपके पास रिस्क काफी मिनिमम होता है। ये दो तीन हफ्ते पहले और उसके बाद तो कोई करेक्शन देखने को ही नहीं मिला। तो यहाँ पे कितने मौके हमको मिले थे, एक दो मौके, तीन चार अपॉर्चुनिटीज बढ़िया वाली यहाँ पे मिली थी। तो ये छोटी छोटी लर्निंग्स जो होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। और अगर आप इसको डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे समझोगे तो आप इसके करेक्शन के रेजोल्यूशन को देख सकते हो। देखिए सबसे पहले मैं सबसे पहली पॉइंट की बात करूंगा, इसको इस चीज़ को हम कहते हैं यहाँ पे अपनी भाषा में हल्की हल्की जो आपकी रेंज कम हो रही है, यानी कि डिमांड जो है, इनको डिमांड कहा जाता है, डिमांड धीरे धीरे अप होती जा रही है और इस एरिया को ब्रेक करेगी और ब्रेक करी, बहुत ही बढ़िया। और ब्रेकआउट के बाद पुल बैक और भी अच्छी बात होती है। देखिए पुल बैक हुआ है, फिर से तेजी आई और फिर करेक्शन आया और करेक्शन का रेजोल्यूशन आप देख सकते हो विद गैप के साथ, गैप के साथ फिर से करेक्शन आया। देखिए इस करेक्शन को जो हम वीकली पे छोटी छोटी कैंडल्स देख रहे थे ना, वो आपको डेली पे और क्लियर पिक्चर आपके सामने होगी और आप देख सकते हो कि किस किस तरीके से ये चीज़ें ब्रेक हुई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। अब इन चीज़ों को जैसा आपने डेली पे देखा बुलिश क्रॉस ऑलरेडी बन गया था, फिर तो ये भागता रहा। अगर आप सिचुएशन समझो कि आवरली पे आपको और और अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी धीरे धीरे करके। देखिए ये, ये चीज़ें जो होती हैं, ये आप ओवरऑल अगर पिक्चर देखोगे तो अब अब आप कहोगे ये करेक्शन करेक्शन कहते रहते हो आप, करेक्शन का रिजोल्यूशन आप पहले तो बताते नहीं। बहुत सारे व्यूअर्स का यही डाटा होता है कि आप पहले तो बताते नहीं। देखिए कितनी सारी मैं वीडियोज यहाँ पे रेगुलर बेसिस पर क्रिएट करता हूँ, अगर आप उसके technical analysis को पार्ट को देखोगे तो वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, उसको समझने की कोशिश कीजिए। वो रेंजेज कभी भी मैं एक प्राइस नहीं बताता, कभी एक रेंज बताने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि हर चीज़ की एक रेंज होती है और वो रेंज ब्रेक हो रहा है। और हमेशा एक चीज़ को याद रखें, मार्केट में शेयर मार्केट्स कभी भी हो, मार्केट आर डायनेमिक, इस फॉर्मूले को रट, याद कर लें, रट के रख लें। मार्केट आर डायनेमिक, आपको अपने रिस्क को हमेशा मैनेज करके चलना है, यानी कि risk management should be your priority.
फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए रिस्क मैनेजमेंट। इसीलिए मैं कहता हूँ हमेशा, चाहे आपकी बड़ी इन्वेस्टमेंट, छोटी investment, long term, short term, intraday, आपका अपना स्टॉप लॉस अगर लगाया नहीं है तो दिमाग में लिखा हुआ अलर्ट कहीं पे होना चाहिए। स्टॉप लॉस बिना रिस्क मैनेजमेंट के तो भाई स्टॉक मार्केट काफ़ी खतरनाक है। रिस्क मैनेजमेंट पहली प्रायोरिटी, क्योंकि stock market investment are subject to market risk and helmet पहन के हमेशा चलना है अगर रिस्क है तो। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। अब फिलहाल जो मुझे लग रहा है रिजल्ट अच्छा है, बट इसने बहुत तेज़ी दिखाई है, तो एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट है। और अच्छी बात यह है कि जो ये एरिया है ना, अगर ये करेक्ट होके 2000 से लेके 1900 के इस रेंज में आता है तो that will be a big positive, क्योंकि ये ब्रेकआउट जो हुआ है और बहुत तेजी से, और उसके बाद पुल बैक आएगा, फिर अगली जो रैली आएगी वो इंपॉर्टेंट होगी। तो फिलहाल एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट जरूर मुझे यहाँ पे देखने को मिल रही है। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेलीग्राम का चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। And thank you, thank you for watching the video.